गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं आप सभी का online education hub YouTube channel पर हार्दिक स्वागत करता हूं। सर्वप्रथम आज राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कक्षा 10 का परिणाम घोषित हुआ है। सभी विद्यार्थियों को जिन्होंने अच्छे मार्क्स लिए हैं और जो पास हुए हैं उनको मैं हार्दिक बधाई देता हूं। इसके अलावा हमारे हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट जिन्होंने इस ज़िले को टॉपर किया है, सनातन धर्म शिक्षण संस्था रावतसर की बालिका निकिता, जिन्होंने छियानवे प्रतिशत अंक प्राप्त करके अपने विद्यालय का, अपने माता पिता का, अपने गुरुजनों का नाम रोशन किया है, उस निकिता को मैं मेरे YouTube channel online education hub की ओर से हार्दिक बधाई देता हूँ। इसके अलावा और भी जिन्होंने 99.17 शीला नाम की एक मेधावी छात्रा है, जिन्होंने पूरे राजधानी जयपुर का नाम रोशन किया है, उसको मैं इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से हार्दिक बधाई देता हूँ। और जो छात्र पास हुए हैं उनको भी मैं बधाई देता हूँ। आज का हमारा सेशन रहेगा संधि का भाग नंबर दो। संधि के भाग नंबर एक सेशन में हमने संधि की पृष्ठभूमि के बारे में पढ़ा था और उनके प्रकारों में बारे में बात की थी। जो दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन आता है, उस परिवर्तन को कामता प्रसाद गुप्त जी ने विकार नाम दिया और उसी परिवर्तन को किशोरीदास वाजपेयी जी ने रूपांतर नाम दिया है। और दो या दो से अधिक शब्दों को जब आसपास लाया जाता है और उनसे जो विकार उत्पन्न होता है उसे संधि कहा जाता है, ये हमने पढ़ा था। और स्वर संधि में क्या था, प्रथम शब्द के अंत में संधि और द्वितीय शब्द के प्रारंभ में अगर स्वर आए तो वहाँ पर स्वर संधि होगी और उनसे विकार उत्पन्न होगा, वो भी स्वर संधि का होगा। और व्यंजन संधि में जो दूसरा प्रकार था हमारा, प्रथम शब्द का अंत हो या द्वितीय शब्द का प्रारंभ हो, दोनों में एक साइड क्या है, व्यंजन आना जरूरी है और उनसे जो विकार उत्पन्न होगा, जो नया वर्ण आपके सामने आएगा, वो कैसा होने वाला है, व्यंजन होने वाला है। तीसरी बात स्वर विसर्ग संधि की बात हमने की थी कि नित्य प्रथम शब्द के अंत में विसर्ग आएगी तथा उसके बाद में वर्णमाला के चौवालीस वर्ण आ सकते हैं और उनसे जो विकार उत्पन्न होगा तालव्य, मूर्धन्य, दंत्य, स, ओ और र, पांच परिवर्तन उससे होते हैं, ये हमने उसमें पढ़ा था। आज मैं पढ़ाने वाला हूँ संधि का भाग नंबर दो, जिसमें हम आज हम पढ़ने वाले हैं स्वर संधि के बारे में। स्वर संधि क्या होती है इसकी बात मैं कर लेता हूँ कि स्वर संधि प्रथम शब्द के अंतिम में स्वर और द्वितीय शब्द के प्रारंभ में स्वर आए तो वहाँ पर क्या होती है, स्वर संधि होती है। और स्वर संधि से जो विकार उत्पन्न होता है वो क्या होता है, एक नया स्वर होता है। और इसके अलावा हम बात करें य, व, र और ल, ये भी विकार उत्पन्न हो जाता है स्वर संधि में। इसके अलावा हम बात करें अय, आय, अव और आव, ये भी विकार उत्पन्न हो जाता है स्वर संधि में। देखिए कैसे उत्पन्न होता है, क्योंकि यह वह रैल है, ये है उत्पन्न होते हैं हमेशा ही स्वरों से, इसलिए हम इनको अर्धस्वर का नाम देते हैं और इसको हम स्वर संधि में अध्ययन करते हैं। यहाँ पर ए, ए और आ, ये सारे क्या स्वर है और यह और वह क्या है, हमारे अर्धस्वर है, इसलिए हम इन सबको क्या पढ़ते हैं, स्वर संधि में इनका अध्ययन करते हैं। देखिए स्वर संधि की परिभाषा क्या होती है, प्रथम शब्द के अंत में तथा द्वितीय शब्द के प्रारंभ में, प्रथम शब्द के अंत में तथा द्वितीय शब्द के प्रारंभ में स्वर आने पर संधि करते समय, संधि करते समय नए स्वर का विकार उत्पन्न हो जाए, विकार उत्पन्न हो जाए तो उसे हम स्वर संधि का नाम देते हैं। देखिए हमने ये बात की कि प्रथम शब्द का अंतिम हो या द्वितीय शब्द का प्रारंभ हो, इन दोनों के योग से संधि करते हैं तो जो नया स्वर आता है या फिर जो अर्ध स्वर आते हैं और या फिर ये आते हैं तो उनसे जो विकार उत्पन्न हुआ है उसे हम क्या नाम देते हैं, स्वर संधि का नाम है हम देते हैं। ये हमारी इसकी परिभाषा रहती है। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि स्वर के बाद स्वर आए और नया जो स्वर आता है वो भी आए तो वहाँ पर स्वर संधि होती है। देखिए स्वर संधि के भेद की बात हम करें कि कितने भेद होते हैं स्वर संधि के, उसकी बात हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो देखिए स्वर संधि के भेद, स्वर संधि के प्रकार पांच प्रकार की स्वर संधि होती है, उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए सबसे पहले हम बात करें दीर्घ स्वर की, दो नंबर पर बात करते हैं हम गुण स्वर, तीन नंबर पर हम बात करें वृद्धि स्वर, और चार नंबर पर बात करते हैं हम यण स्वर, और पांच नंबर पर हम बात करें अयादि स्वर। देखिए ये पांच प्रकार की हमारी जो स्वर संधि होती है। सबसे पहले दीर्घ स्वर, गुण स्वर, वृद्धि स्वर, यण स्वर, अयादि स्वर। वैसे देखा जाए तो इनका क्रम नहीं होता है, लेकिन हम इन संधि को इसी प्रकार से हम पढ़ने वाले हैं। पांच प्रकार होते हैं, पांचों के मैं आपको एक बार स्ट्रक्चर यहाँ से बता देता हूँ, उसके बाद में हम इनकी डिटेल इस चैनल के माध्यम से पढ़ने वाले हैं। एक बार फिर से मैं आपसे निवेदन करूँगा कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए दीर्घ स्वर, गुण स्वर, वृद्धि, इसको हम अकेले पढ़ते हैं, इन दोनों को एक साथ पढ़ेंगे, इन दोनों को हम एक साथ पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले मैं जो ग्यारह स्वर होते हैं उन ग्यारह स्वर को मैं इस प्रकार से लिख रहा हूँ।
हमारे पास में ये ग्यारह स्वर है, ए, आ, इ, ई, उ उ, री, ए, ऐ, ओ ओ। आपको क्या करना है, दीर्घ स्वर। दीर्घ स्वर क्या होता है कि प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण हो, चाहे द्वितीय शब्द का प्रारंभिक वर्ण हो, या जो नया बनने वाला जो जो स्वर होगा वो क्या हो, एक ही उच्चारण स्थान के होने चाहिए। यानी तीनों ही जगह पर एक ही उच्चारण स्थान की या एक समान स्वर होने चाहिए, वहां पर दीर्घ स्वर संधि होती है। देखिए हमने क्या कहा, इन दोनों का उच्चारण स्थान क्या होता है, कंठ होता है। इन दोनों का उच्चारण स्थान तालु होता है। इन दोनों का उच्चारण स्थान क्या होता है, ओष्ठ होता है। और री का उच्चारण स्थान मूर्धा होता है। इसका उच्चारण स्थान कंठ तालु होता है और इनका उच्चारण स्थान कंठोष्ठ होता है। देखिए ये कंठ है, ये तालु, ओष्ठ है, मूर्धा है, और ये जो चार स्वर होते हैं, बात कर लेता हूँ गुण और वृद्धि को मैं एक साथ पढ़ने वाला हूँ। सबसे पहले आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो, उसके बाद मैं इन स्वरों को एक बार फिर से लिख रहा हूँ। देखिए मैंने क्या कहा, ए या आ इसको साथ लिखेंगे, हर्षवी, इन चारों को हम एक साथ लिखने वाले हैं। आपको यही क्रम रखना है, इन्हीं स्ट्रक्चर के माध्यम से आपको सारी जो स्वर संधि है वो याद हो जाएगी। अब देखिए आपने क्या कहा, यहाँ पर तो एक जैसे स्वर आ रहे हैं। अब क्या आएगा, दोनों ही संधियों में प्रथम शब्द के अंत में ए या आएगा, गुण हो या फिर वृद्धि स्वर संधि हो, प्रथम शब्द के अंत में क्या आने वाला है, ए या आ आने वाला है। अगर गुण संधि को हमें देखना है तो प्रथम शब्द के बाद में जो ए या आ के बाद जो पहले पांच है, पहले पांच आए तो गुण संधि होगी, अगर पहले पांच आते हैं तो गुण संधि, और अंतिम चार आते हैं, ये अंतिम चार ये आए तो संधि कौन सी होगी, वृद्धि स्वर संधि होने वाली है। ए या आ के बाद में अगर पहले पांच आए, ए या आ के बाद पहले पांच आए तो गुण होता है, और अंतिम चार आते हैं तो आपको क्या करनी है, वृद्धि स्वर संधि करनी है, यही याद रखना है। ए या आ आते आप दोनों संधियों के पास जाओगे, दोनों में फर्क करने के लिए आप द्वितीय शब्द के प्रारंभ में आप जाओगे। अगर ये पांचों मिलते हैं तो गुण करोगे, अगर ये अंतिम चारों मिलते हैं तो आप वृद्धि करोगे। देखिए इनमें परिवर्तन या विकार वो कैसा आता है, इनमें परिवर्तन आता है ए या आ के साथ में अगर ये दोनों हो तो परिवर्तन क्या आएगा, ए आएगा, और इन दोनों के साथ में ये हो तो परिवर्तन ओ आ जाएगा, और इन दोनों के साथ में अगर री हो तो परिवर्तन क्या आ जाएगा, अर आ जाएगा।
अगर ह्रस्व ई और दीर्घ आती है तो ए हो जाता है, ह्रस्व उ दीर्घ उ आता है तो ओ हो जाता है, और री आती है तो अर इसका परिवर्तन हो जाता है, गुणादेश हो जाता है, गुण स्वर संधि हो जाती है। इसके बाद में बात करते हैं वृद्धि के अंतिम चार आए तो आपको क्या करनी है, वृद्धि करनी है। ए या आ के बाद में अगर ए या आई आए तो आपको इसका वृद्धि वाला रूप करना है, आई करना है। ए या आ के बाद में ओ या औ आए तो आप इसका वृद्धि वाला रूप करोगे औ। ये इसमें विकार आ जाते हैं। गुण और वृद्धि संधि में पांच परिवर्तन आते हैं, आपको ध्यान रखना है। शब्दों जुड़े हुए शब्द जो संधियुक्त शब्द है उनमें अगर सिंगल मात्रा आपको मिलती है, सिंगल मात्रा मिले तो आपको गुण करनी है। अगर आपको दो मात्रा मिलती है तो आप क्या करते हो, वृद्धि स्वर संधि करते हो। जैसे देखिए आपके सामने परोपकार शब्द है, आपसे पूछा जाए कौन सी संधि है तो यहाँ से टूट रहा है शब्द, बिल्कुल श्योर है, और यहाँ पर सिंगल मात्रा आप गुण स्वर संधि करोगे। आपसे पूछा जाए सदैव, यहाँ से शब्द टूट रहा है सदा प्लस एव, और यहाँ से जो ऊपर दो मात्रा आपको दिखाई दे रही है आप क्या करोगे, वृद्धि स्वर संधि करोगे। तो ये स्ट्रक्चर आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। इसके बाद हम इसके बाद हम करने वाले हैं यण स्वर संधि और अयादि संधि को। इसी प्रकार से आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब देखिए इन दोनों प्रकार से इन स्वरों को एक बार फिर से लिख रहा हूँ, ए या आ, और इन के बाद में जो पांच स्वर हैं उनको मैं इस प्रकार से लिख रहा हूँ। अंतिम चार हैं उनको आप इस प्रकार से लिखोगे। देखिए हम इसी स्ट्रक्चर के माध्यम से पूरी संधि को याद कर सकते हैं। देखिए हमने दीर्घ स्वर संधि में और गुण स्वर संधि में, वृद्धि स्वर संधि में ए या आ की बात कर ली, ये प्रथम शब्द के अंत में आ गए, तो अब इनका काम यहाँ से क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। इनके बाद जो पहले पांच है वो प्रथम शब्द के अंत में आए तो यण स्वर संधि होती है, और इनके बाद में जो अंतिम चार हैं वो जब प्रथम शब्द के अंत में आए तो अयादि संधि हो जाती है। ए या आ के बाद में ये पहले पांच आते हैं तो यण संधि होती है, अंतिम चार आते हैं तो अयादि संधि होती है। उनका परिवर्तन क्या होता है वो देखिए, यण संधि यह से शुरुआत करें तो ये दोनों क्या बनाती है, यह बनाएगी और ये वह बनाएगा, और री क्या बनाती है, र, और संस्कृत में री होती है वो र बनाती है। इस प्रकार से यह वह है, अंतस्थ व्यंजनों का सही क्रम होता है संस्कृत के आधार पर। अब देखिए इनके बाद में पहले तो दोनों जुड़ जुड़ के नया परिवर्तन हो रहा, अब ये दोनों एक सिंगल परिवर्तन करते हैं। इसके बाद क्या आता है, इसके बाद में हमेशा असमान स्वर आता है। ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है। और ये जो असमान स्वर आएगा वो इसमें क्या होता जाएगा, जुड़ता जाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है यण स्वर संधि में। और इसके बाद में देखिए वृद्धि संधि में ये आ जाता है तो आई, जिस प्रकार से अयादि में अया से शुरुआत कर रहे हैं हम, तो यहाँ पर भी क्या करेंगे हम, अया से ही शुरुआत करने वाले हैं।
आय बन जाएगा इसका, और इसका अव बन जाएगा, और इसका बन जाएगा आव। और इसके बाद में क्या आने वाला है, इन सब के बाद में क्या आने वाला है, स्वर ही आने वाला है। क्यों आने वाला है स्वर? क्योंकि ये पहले से ही क्या होते हैं, असमान स्वर ही होते हैं। तो यहाँ पर हमें असमान स्वर लिखने की आवश्यकता नहीं होती, ये जो स्वर आएगा वो इनमें जुड़ता जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये अयादि स्वर संधि होती है। पहले के अंत में ए या आ है तो दो संधियां मोस्ट होती है, गुण और वृद्धि। इनका जब काम समाप्त हो जाए तो पहले के अंत में ये पांच आए तो यण होती है, और अंतिम जो चार आए तो अयादि संधि होती है। इस प्रकार से आप इन स्ट्रक्चर को, इन स्वरों के माध्यम से इन पांचों संधियों को याद कर सकते हो। मैं गारंटी देता हूं कि ये इस प्रकार की जो आप स्वर लिख लिख के अगर याद करते हो तो कभी भी ज़िंदगी में आप नहीं भूलने वाले हो। आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में जाकर मुझे बताओगे, अवगत करवाओगे। एक बार फिर से मैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दसवीं के तमाम विद्यार्थियों को online education hub YouTube channel के माध्यम से उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं, उनको हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद।